नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के यूट्यूब चैनल पर। तो Holi से पहले घर से बाहर निकाल दें ये चीज़ें, धन की तंगी से मिलेगा छुटकारा। तो बता दें कि Holi आने में अब कुछ दिन ही शेष बचे हैं। रंगोत्सव के पर्व की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। पंचांग के अनुसार इस साल Holi 25 मार्च को है और 24 मार्च की मध्यरात्रि में होलिका दहन किया जाता है। Holi के पावन पर्व को शुभ और मंगलकारी बनाने के लिए वास्तु के कुछ बातों का खास ध्यान रखें। तो आइए जानते हैं Holi 2024 वास्तु के बारे में। तो घर में सुख समृद्धि और खुशहाली के लिए Holi से पहले घर की साफ सफाई बेहद ज़रूरी है। ऐसी मान्यता है कि इससे नेगेटिविटी दूर हो जाती है, पारिवारिक जीवन में खुशियाँ आती हैं, इसलिए Holi से पहले घर से इन चीज़ों को आज से ही बाहर निकाल दें। तो सबसे पहले पुराने जूते चप्पल। लंबे समय से घर में रखे पुराने जूते चप्पल को होलिका दहन से पहले बाहर निकाल दें। वास्तु के अनुसार घर में टूटे बेकार जूते चप्पलों को रखने से घर का माहौल नकारात्मक रहता है और परिवार के सदस्यों को आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। सूखा हुआ तुलसी का पौधा। अगर आपके घर में भी तुलसी का पौधा सूख गया है तो होलिका दहन से पहले ही नया पौधा घर में लगाएं। मान्यता है कि इससे जीवन में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है। पुराने कपड़ों का इस्तेमाल। वास्तु के अनुसार होलिका दहन से पहले घर में रखे बहुत पुराने कपड़ों को किसी ज़रूरतमंद या गरीबों को देना शुभ रहेगा। पुराने रंगों का इस्तेमाल ना करें। कई बार लोग जाने अनजाने में पिछले साल के बचे हुए रंगों से Holi खेल लेते हैं। वास्तु के मुताबिक ऐसा नहीं करना चाहिए। पुराने रंगों को घर से बाहर निकाल दें। पुराने रंग स्किन को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। टूटा हुआ शीशा। वास्तु में टूटा हुआ शीशा भी रखना शुभ नहीं माना गया है। यह वास्तु दोष उत्पन्न कर सकता है, इसलिए Holi से पहले इसे घर से बाहर कर दीजिए। टूटी हुई तस्वीर। वास्तु के अनुसार होलिका दहन से पहले घर में टूटी हुई तस्वीरों को बाहर निकाल देना चाहिए। इसके साथ ही भगवान की खंडित प्रतिमा को जल में प्रवाहित कर दें। टूटे फूटे इलेक्ट्रॉनिक आइटम। वास्तु शास्त्र के अनुसार घर में टूटे फूटे इलेक्ट्रॉनिक आइटम रखने से नेगेटिविटी बढ़ती है, इसलिए होलिका दहन से पहले इन चीज़ों को घर से बाहर निकाल देना चाहिए। तो इस वीडियो में इतनी थी जानकारी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।